Masala bhindi की ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और ये बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आती है। झटपट बन के तैयार हो जाती है, सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हैं। आप इसे ड्राई भी बना सकते हैं या फिर ग्रेवी वाली भी बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। भिंडी की चाहे आप कोई भी रेसिपी बनाएं, उसके लिए कोशिश करें बिल्कुल फ्रेश जो भिंडी रहती है ना, कच्ची और छोटी साइज़ की जो भिंडी होती है वो ही लें। उससे कोई भी आप रेसिपी बनाएंगे भिंडी की बहुत अच्छी बनती है। लेकिन अगर भिंडी पकी हुई है, अंदर बीज पके हुए हैं, तो रेसिपी कोई भी आप बना लेंगे अच्छी नहीं बनती है। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल फ्रेश और कच्ची छोटी छोटी भिंडियाँ ली थी और इस तरह से उनको टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे जब भी आप बनाएँ अच्छे से पहले सूखी हुई हो भिंडी तभी इसे बनाना शुरू करें। उसके बाद हम एक पैन लेंगे और पैन में हमने थोड़ा सा ऑयल लेना है, ज़्यादा नहीं लेंगे, बस एक डेढ़ चम्मच के करीब ही हमने ऑयल लेना है। जब इसमें तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें काश्मीरी मिर्च ऐड करेंगे आधा चम्मच। ये छोटा चम्मच है मेरे पास तो उसी के हिसाब से क्वांटिटी बता रही हूँ। और आधा छोटा चम्मच ही हम इसमें नमक और आधा छोटा चम्मच ही इसमें हल्दी ऐड करेंगे। उसके बाद इसे अच्छे से हम मिक्स होने देंगे। फ्लेम को इस स्टेज पे हमें मीडियम टू लो ही रखना है, हाई नहीं करना है और बिल्कुल लो भी नहीं रखना है, लो टू मीडियम ही रखेंगे। जैसे तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हमने जो भिंडियाँ कट करके रखी थी वो इसमें ऐड और इसे भिंडी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी हमने हल्के फुल्के इसमें मसाले ऐड किए हैं वो सारी भिंडी में अच्छे से कोट हो जाएं। उसके बाद यहाँ पे मैंने बेसन लिया है। बेसन की क्वांटिटी आप अपनी भिंडी के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम भिंडी ली थी तो उसके लिए मैंने एक बड़ा चम्मच जो है बेसन लिया है। बेसन हमें बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है इसमें, एक हल्का सा, ताकि हमारी भिंडी के ऊपर एक हल्की हल्की सी इसकी लेयर बन जाए। पूरी आपको मोटी कोटिंग नहीं करनी है, एक हल्की सी भिंडी के ऊपर लेयर आ जाए। उससे होगा क्या कि हमारी जो भिंडी है अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी और इसका टेस्ट को भी एनहांस करेगी ये। बस उसके बाद हमने लो टू मीडियम फ्लेम रखते हुए ऐसे अच्छे से क्रिस्प करना है। तकरीबन इसे 80%, 70 टू 80% हमने भिंडी को यहीं पका लेना है। इस स्टेप के बाद आप देखेंगे आपकी जो भिंडी है अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। आप चाहे तो इसमें आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन इस इस तरह से भी अगर आप शैलो फ्राई करते हैं तब भी ये बहुत अच्छी बनती है, तो आप डीप फ्राई का ऑप्शन छोड़ भी सकते हैं। तो इस तरह से हमें इसको शैलो फ्राई करना है या कह लीजिए अच्छे से हमें इसे रोस्ट करना है। उसके बाद जब ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएंगी और सेवेंटी टू एट्टी परसेंट पक जाएंगी तब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो अभी हमारी सेवेंटी परसेंट जो है भिंडी पक चुकी है। मैं फ्लेम हट बंद कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे चॉपर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो हाथ से भी प्याज को जो है कट कर सकते हो, चॉप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ का एक प्याज लिया है। इसे बिल्कुल हमें बारीक बारीक चॉप करना है, इसलिए मैं चॉपर की हेल्प ले रही हूँ। अगर आप हाथ से ही बारीक कर सकते हैं तो आप उसे प्याज अच्छे से चॉप हो गया है। अब दूसरी तरफ जिसमें हमने भिंडी को रोस्ट किया था, आप चाहे तो वही पैन ले सकते हैं या फिर नया पैन भी ले सकते हैं। इसमें हमने दो बड़े चम्मच जो है ऑयल ऐड करना है। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं।
उसके बाद हमने थोड़े से इसमें मसाले ऐड करने हैं। सबसे पहले एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा लिया है, आप दालचीनी पाउडर भी ले सकते हो। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी इलायची, जिसे मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे। साबुत नहीं ऐड करना है, अभी हम इसे क्रश करके ही ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें एक छोटा चम्मच हम जीरा ऐड करेंगे। अब लो फ्लेम रखते हुए इन मसालों को अच्छे से हम इसमें पकने देंगे। उसके बाद बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। अब हमें प्याज को अच्छे से कैरमलाइज होने तक पकाना है। जब तक हमारा प्याज अच्छे से पक रहा है, हम दूसरी तरफ टमाटो प्यूरी बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक मिक्सर जार लिया है और उसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटो इसमें डालेंगे और इसकी अच्छे से प्योरी बना लेंगे। साथ ही में मैं यहाँ पे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च भी ऐड कर रही हूँ। आप हरी मिर्च अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब हमारी टमाटो प्यूरी बनकर के तैयार है और दूसरी तरफ हमारा जो अनियन है वो भी अच्छे से कैरमलाइज हो गया है। अब इस स्टेज पे हमें जो अनियन है, प्याज है, इसे बहुत ज़्यादा नहीं जलाना है। इस तरह से आपको हल्का पिंकिश ही रखना है, हल्का सा बस कैरमलाइज करना है। और उसके बाद जो टमाटो प्यूरी हमने बनाई थी वो भी इसमें ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं धनिया पाउडर यूज़ कर रही हूँ, दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। आधा चम्मच हम यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। एक चम्मच या फिर स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक का ध्यान रखेंगे, हमने स्टार्टिंग में भी ऐड किया था तो उसी हिसाब से आपने तब कितना ऐड किया था उसी हिसाब से इसमें ऐड करें। उसके बाद फ्रेशली क्रश की हुई काली मिर्च इसमें ऐड करेंगे। फिर साथ ही में इसमें एक चम्मच हम गरम मसाला ऐड कर देंगे। फिर यहाँ पे दो छोटे चम्मच हम काश्मीरी मिर्च ऐड कर देंगे। बस उसके बाद इन सबको हमने मीडियम फ्लेम रखते हुए अच्छे से पकाना है और साथ साथ में हम हिलाते भी रहेंगे। अभी हमारा टमाटर जो है काफ़ी सूख गया है, तो इस स्टेज पे हम थोड़ा सा आप चाहो तो पानी भी इसमें ऐड कर सकते हो ताकि अच्छे से ये सारे मसाले जले ना, इसके साथ अच्छे से पक जाएँ। अब उसके बाद यहाँ पे मैंने आधी कटोरी दही यूज़ किया है। दही का ध्यान रखें कि फ्रेश दही हो, खट्टा ना हो ज़्यादा दही, और अच्छे से इसे फेंट करके ही हम इसमें यूज़ करेंगे। दही का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि दही जो है इस ग्रेवी में एक अच्छी रिचनेस देता है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी लेके आता है, तो इसे ज़रूर ऐड करें। दही या फिर क्रीम जब आप ऐड करते हो ना तड़का में ग्रेवी बनाने के लिए, तो उसका जो ऑयल है बहुत अच्छे से सेपरेट हो जाता है और बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है, तो इसे ज़रूर ऐड करें। तो बस अभी हमारा तड़का भी तैयार हो गया है। तो इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी भिंडी, जो भिंडी हमने पहले से फ्राई करके रखी थी, रोस्ट करके रखी थी, वो इसमें ऐड कर देंगे।
Bhindi ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी तो बिल्कुल ये ड्राई है, इसे हम दोनों को मिक्स करने के बाद हमें थोड़ी देर के लिए इसे रोस्ट करना है और उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अब पानी की क्वांटिटी आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा रख सकते हैं। अगर आप इसे सूखा सूखा ड्राई फॉर्म में बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा आधा ग्लास ही इसमें ऐड करें। और या फिर अगर आप अगर ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो आप इसमें पूरा ग्लास भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि धीरे धीरे जो है इसकी ग्रेवी सूखती है तो आप पानी थोड़ा सा ज़्यादा रखें और उसके बाद इसे अच्छे से पकाएँ। हमारी भिंडियाँ तो वैसे 80 परसेंट पक चुकी हैं 70 टू 80 परसेंट, बस इसे 20 और परसेंट हमने और पकाना है और उसके बाद बस हमारी bhindi की sabji जो है, masala bhindi तैयार है। बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होती है ये। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है ये तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। और इस तरह से और भी सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ बनी हुई रेसिपी और भी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बने हुए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप हर वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं कल एक और वीडियो के साथ में। Till then bye bye and take care.